Hello guys, welcome back my YouTube channel Pari beauty parlour and silai boutique. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में सीखने वाली हैं, अगर आपके पास पतला फैब्रिक हो तो उसमें किस तरह से कप्स अटैच करेंगे। तो गाइस देख सकते हो वीडियो में हमारे पास बहुत ही महीन फैब्रिक है और जब हम उसमें कप्स अटैच करेंगे तो कुछ इस तरह से सर्कल कट कर लेंगे लाइनिंग का और पब को कवर कर लेंगे कुछ इस तरह से। अब हम ब्लाउज में अटैच करेंगे तो हमारा बिल्कुल भी कप्स आर पार नहीं दिखेगा। तो फ्रेंड्स आइए वीडियो में, क्योंकि अब हम बारीकी से हर एक स्टेप को समझाएंगे। तो यहाँ देख सकते हो कितना हमारे पास जो फैब्रिक है वो बिल्कुल महीन फैब्रिक है और हमारे पास जो लाइनिंग है वो कॉटन का है, जो हम नॉर्मल ब्लाउज में चढ़ाते हैं वही हमारे पास लाइनिंग है। तो फ्रेंड्स हम पप को ट्रैक के साथ इसमें फिल करेंगे। तो ये हमारा बचा हुआ लाइनिंग है, हमने गले को कट किया है उसी में लाइनिंग बचा है। तो इस तरह हम इसमें जोड़ लगा लेंगे क्योंकि हमारे पास पूरा लाइनिंग नहीं है। और इस तरह इसको फिनिशिंग देंगे। तो यहाँ पर हमने बीचों बीच में जोड़ लगाकर फैब्रिक को पूरा कर लिया है और इस तरह डबल फोल्ड में फैब्रिक को रख लिया है। और जो हमारा कप्स है उसको कुछ इस तरह से रखेंगे और हैंड से प्रेस करेंगे और इस तरह बिल्कुल स्ट्रेट कर लेंगे, बिल्कुल कप्स को सीधा कर लेंगे और कप्स के बराबर में और कुछ इस तरह से निशान लगा लेंगे फैब्रिक पर। तो इस तरह हमने कप्स के बराबर में निशान को लगा लिए हैं। जो हमारा सर्कल निशान लगा हुआ है उससे हाफ इंच बाहर की साइड एक दूसरा सर्कल बना लेना है कुछ इस तरह से। जो निशान हमने रखकर ट्रांसफ़र किया है तो उस पर हम सिलाई नहीं लगाएंगे, हम बाहर वाले निशान पर सिलाई लगाएंगे। और इस तरह दो पॉइंट का मार्जिन छोड़ते हुए फैब्रिक को कट कर लेना है। तो यहाँ पर गाइस देख सकते हो, नोटिस कर सकते हो कि हमने सर्कल को हाफ इंच बढ़ाकर कट करना है। तो यहाँ पर हमारे सर्कल में जोड़ है तो इस तरह हम जोड़ को ऊपर कर लेंगे और इस तरह यहाँ पर एक इंच लगभग दूरी पर निशान लगा लेंगे क्योंकि इतना हम छोड़कर सिलाई लगाएंगे। यहाँ से हम कप्स को फैब्रिक के अंदर फिल करेंगे। जो हमने एक इंच छोड़कर सिलाई को लगाया है इसी जगह से हम फैब्रिक को पलटकर सीधा कर लेंगे कुछ इस तरह से। अब इसी के अंदर हम कप्स को फिल करेंगे। कप्स को बिल्कुल मोड़ लेना है और मोड़ कर कुछ इस तरह फैब्रिक के अंदर फिल करेंगे।
तो यहाँ देख सकते हो हमने दोनों कप्स को कवर कर लिया है। अब हमें मेन फैब्रिक को बिछा लेना है, उसी के ऊपर लाइनिंग को सेट करना है और चारों तरफ सिलाई को लगा लेना है कुछ इस तरह से। तो यहाँ पर हमने जो लाइनिंग लिया हुआ है वो कॉटन का है, जो नॉर्मल ब्लाउज में लगाती हैं वही हमारे पास लाइनिंग है। अगर यहाँ पर सिल्क का लाइनिंग होता तो हमें कप्स को कवर करने की ज़रूरत नहीं पड़ती और हम कप्स को डायरेक्ट इसके ऊपर अटैच कर देते। और यहाँ पर जो हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको हमें लाइनिंग के बराबर में कट कर लेना है कुछ इस तरह से। अब हमें पल्ले को कुछ इस तरह डबल फोल्ड करके बिछा लेना है क्योंकि इस पर हम निशान लगाएंगे। ऊपर साइड गले की चौड़ाई ढाई इंच दो पॉइंट रखेंगे। गले की लंबाई छः इंच रखेंगे। नीचे साइड की चौड़ाई तीन इंच रखेंगे और इस तरह बॉक्स बना लेंगे और इसका शेप देंगे। तो यहाँ पर हमने बी शेप दिया हुआ है, तो यहाँ अपने हिसाब से गले में शेप दे सकते हो। शोल्डर से टेप को रखना है, बस्ट पॉइंट का निशान लगाना है नौ इंच पर, क्योंकि जो ब्लाउज का साइज है वो बत्तीस इंच है। और इस तरह सामने से टेप को रखेंगे, साढ़े तीन इंच का निशान लगाएंगे, नीचे वाली डाट का निशान लगा लेंगे इस तरह से, बीचों बीच सेंटर में निशान लगा लेंगे। आर्मोल में हाफ इंच की गहराई देंगे, इससे आर्मोल की फिनिशिंग अच्छी आएगी, झोल नहीं आएगा। पल्ले को पलट लेना है, दूसरी साइड में निशान लगा लेने हैं। गले का निशान लगा लेना है क्योंकि निशान दिखाई दे रहे हैं, उसी के ऊपर निशान लगा लेना है। पल्ले को सीधा पलट लेना है। बस्ट पॉइंट से टेप को रखना है, एक इंच नीचे निशान लगाना है। जो हम प्लेट बनाएंगे वो यहाँ तक बनाएंगे। जो ऊपर नौ इंच का निशान लगा हुआ है इस पर हम कप्स अटैच करेंगे। और इस तरह जो हमने गले का निशान लगाया हुआ है तो उस पर हम कटिंग करने से पहले इस तरह सिलाई लगा लेंगे। अब हमें प्लेट की सिलाई लगा लेना है। नीचे से एक इंच चौड़ाई रखेंगे और ऊपर शेप में लाकर धागा को कट करेंगे। इसी तरह दूसरी प्लेट की सिलाई लगा लेंगे। अब हमें लाइनिंग को डबल फोल्ड करके बिछा लेना है और बीचों बीच सेंटर का निशान लगा लेना है। शोल्डर से टेप को रखना है, नौ इंच का निशान लगाना है बस्ट पॉइंट का, सामने से साढ़े तीन इंच नाप कर निशान लगा लेना है। नीचे वाली डाट का निशान सीधा कर लेना है और दूसरी साइड पलट कर निशान लगा लेंगे। बस्ट पॉइंट से टेप को रखकर एक इंच नीचे निशान लगा लेना है कुछ इस तरह से।
अब हमें प्लेट की सिलाई लगा लेनी है। जहाँ तक हमारा निशान लगा हुआ है वहीं तक सिलाई लगाएंगे। ऊपर वाले निशान पर हम कप्स अटैच करेंगे। अब हमें कप्स लेना है, कप्स को डबल फोल्ड करेंगे, फिर से फोल्ड करेंगे, बीच का सेंटर निकालेंगे और इस तरह निशान लगा लेंगे। तो इस तरह सीधा कप्स को रखेंगे और सुई में धागा फंसाकर जो ऊपर वाला निशान है तो उसी पर हम कप्स अटैच कर लेंगे कुछ इस तरह से। अच्छे से नोट लगाकर धागा को कट कर देंगे। इसी तरह हम दूसरा कप्स अटैच कर लेंगे और इस तरह हाफ दूरी तक कप्स पर सिलाई लगा लेंगे। इससे हमारा कप्स इधर उधर हिलेगा नहीं, अच्छे से सेट हो जाएगा। इस तरह दोनों कप्स पर सिलाई को लगा लेना है। हैंड से प्रेस करके कप्स को सीधा कर लेना है। जो गले में बीच का फैब्रिक है उसको कट कर देना है कुछ इस तरह से, तो हमारे गले की कटिंग हो जाएगी। और इस तरह लाइनिंग के ऊपर मेन फैब्रिक को सीधी साइड में सेट करना है इस तरह से। अब हमें इस तरह से पलट लेना है और इस तरह नीचे की साइड मेन फैब्रिक को पलट देना है। शोल्डर को अच्छे से मिला लेंगे। तो यहाँ पर अगर पिंस हो तो पिंस से सिक्योर कर लें, अगर पिंस ना हो तो एक कच्ची सिलाई लगा लें शोल्डर के ऊपर। इससे हमारा फैब्रिक अच्छे से सेट हो जाएगा। हमें गले की सिलाई लगाने में आसानी रहेगी, हमारा फैब्रिक इधर उधर हिलेगा नहीं। पल्ले को पलट कर रख लेंगे और इस तरह हम गले की सिलाई लगा लेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर इस तरह गले की सिलाई लगाएंगी तो गला हमारा बहुत ही फिनिशिंग के साथ बनेगा और बिल्कुल भी जो गला है वो उतरेगा नहीं शोल्डर से। और इस तरह बीच का फैब्रिक कट कर देंगी। हल्के हल्के कट्स लगा लेने हैं, सिलाई ना कटने पाए। नीचे साइड की सिलाई लगा लेंगे। जितना मार्जिन लिया हो नीचे साइड हाफ इंच या टू पॉइंट उतने पर ही सिलाई लगाएं। दोनों पल्लों को अच्छे से मिलाकर सिलाई लगाएं। तो फ्रेंड्स, अगर हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं, जिससे हमारा नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे और हमारी सारी वीडियो आप सबसे पहले देख पाएंगे। और इस तरह जो हमने शोल्डर पर सिलाई लगाई है कच्ची सिलाई, तो उसको निकाल देना है।
क्योंकि अब हम पल्ले को पलट कर सीधा करेंगे और इस तरह साइड से हमारा खुला हुआ है तो उसी जगह से पल्ले को पलट कर सीधा कर लेंगे। गले पर टॉप स्टिच लगा लेंगे, इससे अच्छी फिनिशिंग आ जाएगी गले में। लाइनिंग और मैन फैब्रिक दोनों अच्छे से सेट भी हो जाएँगी। दोनों हैंड से फैब्रिक को अच्छे से संभाल कर सिलाई लगाएँगे। तो इस तरह हमारा गला बन के कंप्लीट हो गया है। अब हमें बॉटम की साइड सिलाई लगाना है। एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए बॉटम की सिलाई लगा लेनी है। अब हमें पल्ले को उल्टी साइड में पलट लेना है। मैन फैब्रिक और लाइनिंग दोनों पर सिलाई लगाकर सिक्योर कर लेना है। इसी तरह दूसरी साइड भी सिलाई लगा लेंगी। अब हमें पल्ले को पलट कर सीधा रख लेना है। कप्स को सीधा करेंगे। जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको हम फिनिशिंग देंगे, कट करके निकाल देंगे। और अब हम इसका पूरा फाइनल लुक दिखाएंगे। तो गाइस हमारा फाइनल लुक देख सकते हो। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।